हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ प्लम्बिंग टूल्स के बारे में उनके नाम और उनके काम जो प्लम्बिंग के आउजार होते हैं जो प्लम्बिंग टूल्स होते हैं उसका नाम क्या होता है और किन कामों में उसको यूज किया जाता है दोस्तों यह जो टूल है इसका नाम है डाई इस टूल को पाइप में चूड़ी बनाने के लिए इसको काम में लिया जाता है यह अलग लग पाइप को भी चूड़ी बना देता है दोस्तों यह जो टूल से इसका नाम पाइप प्रिंच है यह जो पाइप प्रिंच होता है यह वह हैं जो इसको काम हिले अर्य जो टूस आप देख रहें इसका नाम है us को आ इसको काम करता है उसको बॉल्ब सी से पकड़ह हुए राता है और यह हैंडल होता है दूली जुट को है प्य काटने के लिए ऊए लग छगव में लिया जाता है और इजा प्याइन दक नाव होता है है यह काम कर लित आल की लिए प्रीठिंगे लिया जता है दोस्तो इस टूस्का नाम है चेन रिंच इन को बहुत से लोग नहीं जानते इसका काम यह होता है कि इसमें गृतर बड़े मिट रपनी उसको खोड़ू से ड्रच काम में लिया जाता है और एजो टूस देख रहे है इसका नाम है इसको यह फाइल है कि मतलब इसको फाइल करने के लिए मतलब अगरने के लिए स्टेबल करने के लिए प्लेन करने के लिए इसको काम में लिया जाता है और यह जो टूस देख रहे हैं इसका नामे इसका भी नामे वाइस यह जो होता है काम हों लेता हैरा है इसका नामें इसको काम में लिया जाता है एा बाभल लेबल नेखिने के लिए को काम में लिए या काम में लिया जाता है और यह जुट जो इसका नाम है इसको काम में लिया आता है और यह जो तूल है जो होता है तूस होता है इसके मतलब दीवार या बहुत बहुँस चीज होते हैं जिसमें तब ड्रिल करने के लिए अंदर मतलब गटा करने के लिए इसको काम में लिए जाता है और यह चीज को आप देख रहे हैं इसका नाम है एक टेवल इस स्पैनर रिंज मतलब इसको आप स्लाय रिंज श्ट होयता है इसमें छोटा करेंगे और और इस टूल्स का नाम है double open spanner इसको double open spanner रिंच भी आप बोल सकते हैं इसको मतलब double side में ये spanner बना हुआ रता है और ये नट को खोले और कसने के लिए को काम दे आता है तो दोस्तो यह था कुछ जरूरी प्लम्मिक टूल्स जिसे हर प्लम्मर काम में लेते हैं और अपना काम को पूरा करते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में अतना ही उमीद करता हो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जय हिंद जय भारत